ए के फोर्टी सेवन बरामदगी मामले में पटना हाईकोर्ट से रिहा होने के बाद बाहुबली पूर्व मोकामा विधायक अनंत सिंह और नीतीश कुमार की आज पहली मुलाकात हुई है। जी हां, आपको बता दें कि हाईकोर्ट से अनंत सिंह को दोनों ही केस में रिहा कर दिया गया है और अब वो जेल से बाहर आ गए हैं। जेल से आ जाने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से आज मुलाकात हुई है। इस दौरान दोनों ने आपस में बातचीत की है और ये पहली मुलाकात है। जी हां, आपको बता दें कि मुख्यमंत्री बाढ़ पहुंचे थे, जहां पर योजनाओं का उद्घाटन करने पहुंचे थे। उस दौरान मुख्यमंत्री लदमा पहुंचे और लदमा पहुंचकर उन्होंने अनंत सिंह से मुलाकात की है। करीब काफी देर तक दोनों में बातचीत हुई। आपको बता दें कि अनंत सिंह को रिहा कर दिया गया। इसके साथ ही लोकसभा चुनाव के दौरान पंद्रह दिनों के लिए पैरोल पर भी बाहर आए थे, लेकिन आज दोनों की ये पहली मुलाकात हुई है। बाढ़ में विकास योजनाओं के उद्घाटन समारोह के दौरान मुख्यमंत्री लदमा पहुंच गए। लदमा गांव में सीएम से छोटे सरकार की अकेले में मुलाकात हुई है। एक लंबे अरसे के बाद सार्वजनिक रूप से नीतीश कुमार और अनंत सिंह की हुई इस मिलन मिलन से बिहार की सियासत में उबाल आ गया है। कहा जा रहा है कि बेलछी से मोकामा रवाना होने के बाद नीतीश का काफिला लदमा गांव की ओर मुड़ गया, जहां छोटे सरकार भी इस मिलन के लिए पूरे इंटरेस्टेड थे। इन दोनों की मुलाकात लगभग 10 मिनट हुई है। इस मुलाकात के बिहार की राजनीति में कई मायने निकाले जा रहे हैं। बताते चले कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज बाढ़ अनुमंडल में करोड़ों रुपए की कई योजनाओं का उद्घाटन और निरीक्षण किया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सर्वप्रथम बख्तियारपुर मोकामा फोर लेन पर रेलवे ओवरब्रिज, ताजपुर करजान सड़क संपर्क पथ का गहन अवलोकन किया है। तत्पश्चात सीएम ने नवनिर्मित बेलछी प्रखंड सह अंचल कार्यालय का उद्घाटन कर जनता को समर्पित किया है। बाढ़ के बाद मोकामा पहुंचे मुख्यमंत्री ने ओंटा सिमरिया गंगा पुल का अवलोकन कर मराची प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री के साथ केंद्रीय मंत्री ललन सिंह और पूर्व मंत्री नीरज कुमार भी साथ रहे हैं। इस मौके पर मुख्यमंत्री पर जदयू नेताओं पवन कुमार, दयानंद सिंह, हाथीदह उप मुखिया विकास कुमार समेत कई अन्य नेताओं ने स्वागत किया है। समारोह समाप्त होते ही मुख्यमंत्री पटना के लिए रवाना हो गए हैं। लेकिन आपको बता दें कि आज मोकामा के पूर्व विधायक बाहुबली अनंत सिंह और बिहार के मुख्यमंत्री की सार्वजनिक तौर पर ये पहली मुलाकात है और कई देर तक दोनों में अकेले में बातचीत हुई है, चर्चा किया जा रहा है और अब माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री और अनंत सिंह की इस मुलाकात से बिहार की सियासत में उबाल आ सकता है, क्योंकि एक तो ए के फोर्टी सेवन केस में अनंत सिंह को रिहा कर दिया गया, दोनों ही केस में बरी कर दी गई। उसके साथ ही लोकसभा चुनाव के दौरान भी जब अनंत सिंह पैरोल पर बाहर आए थे तो ये माना जा रहा था कि वो ललन सिंह के समर्थन के लिए वोट मांगने जनता से आए हैं और कोई जमीनी जो बंटवारे की बात है उसके लिए नहीं आए, क्योंकि कहा यह जा रहा था कि अनंत सिंह को जमीन बंटवारा करना है, इसीलिए उन्हें पंद्रह दिनों के पैरोल पर बाहर किया जा रहा है। लेकिन अब ए के फोर्टी सेवन मामले में उनको केस जो है, इस केस में पटना हाई कोर्ट ने उन्हें रिहा कर दिया है और रिहा हो जाने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और अनंत सिंह की ये पहली मुलाकात है और ये सार्वजनिक तौर पर आज पहली बार मिले हैं जेल से निकलने के बाद। ऐसे में इन दोनों की मुलाकात से बिहार की सियासत में एक बार फिर से उबाल आ सकता है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे NBC 24 पर। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।